दोस्तों नमस्कार स्वागाता चनल अजय में स्वा ब्लोग पर दोस्तों एक पर फिर से मैं आज जा रहा हूँ कुछ नए ब्लोग बनाने के लिए जिसका वीडियो आपको आप यह देख रहे होंगे स्वंबार को मंगलबार को इसके आगे आप देखेंगे तो आज अब अब बयभी हैं में हूँ निए असुनगर मेट इस्टसंट पर और क्योंकि हाँ संड़े हैं संड़े कु मैं फिर कहीन है वीडियो बिनाने के निकलता हूँ आज हम दो रेलभी इस्टसन को देखां करेंगे और मैं आप लोग को कहना चाहता हूं जो आप लोग वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब करें लाइक करें और क्योंकि आनए टेम आपको बहुत चीज ऐसे इसमें देखेगा टेन की जरनी प्लस रेल्वेस्टेसन का ब्लॉग सिर्फ मैं बहुत दिखाऊंग आपके बीडियो आपके सब्लोग में जेखेंगे, चली ब्लोग को ईज्वाइगारी दोस्तों तो मैं आच चुका हूँ सिवाजी कीज रेल्वेस्टेसन और यहां पर मैं बैठ चुका हूँ मुझे जाना है, वो खला, टिकट मैंने ले लिया है, खैदावर तक का, क्यों यह भी कहूंगा आप देखें, रेल्वे ने सारे ट्रेन को चला दिया है, लेकिन जितने भी EMU ट्रेन है अभी उसका उसने नंबर च्रेन नहीं किया है, सोचने वाली बात है, जीरो से स्टार्ट कर रखा है, हर जगह यही प्रॉल्लेम है, तो आज मैं दिल्ली से पहले बाद लोकल ट्रेन भी प मिल जाएगा, पताना मैं यह चाह रहा था, जो मात्र मुझे उफ्लाव तरना है, जो मुस्किल से यहां से 15 से 20 मेट कर आसता है, सोचें कितना किलोमेटर होगा, वो भी मैं डिस्कॉप्शन में होगा, जो कितना किलोमेटर है, और टिकट का मॉंट के बाद करेंगे, तो 30 र आपका वीडियो तो मैंने अलगे आपके बना के देखा है, वीडियो आप जब देखें, बसंद करें, और इलहाल मैं भी इस्टेसंट करेंगा, अब यहां से अभी एक ट्रेन लगे हुई है, राजधान एक्सडेस, उन्नेसवा, निदली, उस ट्रेन की चलते हुए, मैं ट कैनके अभी अभी आपके चानली के स्टेसंट की है, इस सुप Lazar डियो वीडियो, puisque अट लूम लेकरी में लिग टेखा हुए, इस चैनल पर सिर्फ रेल वेड ट्रेन की मैं मैं खुत जरने करूँगा, तो और साथ में railway station vlog ही आएगा तो चलिए यहां से पहले हम निकलेंगे और आपको उन ले जाएंगे उखला और फी उखला station का में आपको रिव्यू करके दिखाऊंगा सिवाजी ब्रीज इस्टिसन का वीडियो बना चुका है आप जाएं और लिंक बाय बट्व में लिंक होगा उसमें क्लिक करें सिवाजी ब्रीज आपको आपको देख लेंगे और मुझे प्यार दिखा है अपनों प्यार निदिखा रहे हैं लाइक करेंगे सब्सकाइब बनाओंगे वीडियो साथ संडे है संडे को मैं आप सब के लिए आता हूं आगे चलके मैं आप सब को हर रोज निया निया भी दूँए चलिए बाते नहीं करके यहां से सीधे निकलते हैं अभी लोगा 40-45 मिनार फिर वहां से तब तक मैं क्रेंट करेंट के वीडियो नमस्कार स्वागत है चैनल अजय मिस्रा ब्लोग पर और जैसा कि अभी मैं हूँ ओखला रेलवे एस्टेशन पर और चलिए आपको मैं दिखाता हूँ ओखला रेलवे एस्टेशन और पूरी एस्टेशन का वीडियो देखे कितने प्लेफॉर्म है से इसकूर दिखाऊंग और जर्णी मैं उससी में डाल ता हूँ तो उसको भी जूरूप फोलोग करें डिसका में डिस्ग्रप्शन में लिंक आपको दे दूँगा अधिये आपको लेकर छलते हैं देखाते हैं आपको खला रेलवे एस्टेशन और चलिए आप देख रहें मैं बात करूँ यहां प तो ट्रेक तो यहां पर मैं पहले उस तरब जाता हूँ, वहाँ से मुझे एकदम एड़क्ट एडिया लगेगा जिसमें रेइल बे ट्रेक कितना है, लोग यहां पर क्रोस करते हैं, तो मैं भी क्रोस कर जाता हूँ दोस्तो तभी मैं हूँ उखला डेलबे एस्टेशन और आप देख सकते हैं तल से उचाए मिन सी लेवल 26.7 मीटर तो फिलाल एदम एंड पे हूँ लोग यहाँ पे ट्रेक को क्रोस कर रहे हैं और यह है एस्टेशन इस से लाज्ट देखे यहाँ पे एक उधर प्लेटफॉर् बीच में एक और ट्रेक है तो काफी ट्रेक है और यह जारी है नई दिली की ओर आपको यह बताऊंगा जिये किनसी कौनसी दिशा में हम है पूरा पसीं है उतर दचिने आपको अब भी हम दिखाएंगे फिलाल बात करते हैं प्लेप्षम संख्या एक प्लेप्षम संख्या यहां तो पांस प्लेप्षम यहां पर हैं आप इस जरूर समझ लें और ट्रेक की बात करेंगे फिलाल यहां पर ट्रेक जो है वो बीच में एक और ट्रेक है तो छे ट्रेक हम कह सकते हैं या उधर भी ट्रेक होगा छे सार ट्रेक हैं लेगिन प्लेप्षम जो हैं वो दो एक दो तीन चार पांच पांच यहां पे प्लेटफॉर्म है आईए इंज्वय करते हैं थोड़ा आगे बढ़के दिखाते हैं टेन यहां से एक बीस में से यहां तो यह तो यह टेन के इस टॉपेज यहां पे नहीं होगी यह सिर्फ इंजन होगा जो भी है यहां से निकल रही है और यहां से कोई ने कोई फास्ट टेन जाएगे ही मेरी वीडियो बनाने के अंतर तक तो आप इसको जरूर देखें तो यह है आपका ओखला रेलवे इस्टेसन ओखला रेलवे इस्टेसन के जिधर आप जा रहे हैं उस सेड में जो है अगला इस्टेसन है वो है निजा मुदिन रेलवे इस्टेसन यह सिर्फ इंजन जा रही है और पीछे जिधर इंजन जा रही है आपके पीछे उस सेड में है अगला इस्टेसन तुकाल का बाद रेलवे इस्टेसन और मैं आप बताओना चाहता हूँ कि ये रूट जा रही है पलवल, फैदाबाद पलवल होते हुए मत्रा अगड़ा होते हुए आपका मुंबे की ओर सूरत की ओर और इधर बात करेंगे तो जा रही है नई दिल्ली की ओर उससे आगे भी जाएगी जहां भी जाना होगा अमली सर की तरफ जो भी जाना होगा तो दोस्तों ये आपने समझा थोरा सा यही चीज़ मैं बताने का परियास किया बांकि ओखला रेल्वे एस्टेशन कौन सा इसका कोड है ये सारी चीज़ मैं बताओंगा एक पीछे से अबाजार ये ट्रेन है नहीं ये पता नहीं लेकिन मैं आपको इसके सभी इंफॉर्मेशन इस एस्टेशन की मैं डिसर्स में दे दूँगा सिर्फ एक ही चीज़ बताओंगा जो हम कौन सी दिसा में जा रहे हैं और ये कौन डिविजन में है करें सारव को कि ये से हैं ठीच संखियाँ एक को संखियाँ प्रेटरों दो अप्रतिया नीदिस लेकिन इसको इसका मतलब यह दर्जा नहीं दिया गया है लेकिन जाब।-प्रति प्रीटर दोनों सेड जाएंगे कि सेड में ठिकट मिलता है वह सब कुछ देखेंगे फोरा से वीडियो लंबा होगा क्यों पता है जब मैं इसके सब्सक्राइब बनाता हूं कि मेरा वीडियो लंबा ही होता है बैठने के लिए काफी ब्रस्था है किया गया है और यहां पर इसी तरफ है और जैसे मैं बताया था आपके सामने इसको हम पत्सिम नहीं कह सकते हैं पत्सिम इधर है इधर पूरव है तो नौर्थ इधर हो गया आपका उत्तर और इधर हो गया आपका कुबाएं में हो गया इधर दक्षिन हो गया तो आप देख लिए आपके सामने इसके पीछे पूरव हो गया और यह अभी हम है उखला डेलवे इस्टेशन पर यहां के इस्टेशन ट्रैप खतम हो जाता है इधर से बाहर पी निकलने का रास्ता है और इधर ही से टिकट कॉंटर भी है जी यहां जो चलिए गी तो ओखला एफली इस्टेशन को अंजवा ख़ए मेरे साथ कि साथ काफी वीडियों बने हैं मेरे के साथ काफी वीडियों बने है मेरी मुझाय के स्टोर्य इस्टोरिश सथिट उम हो रहा है जो भी है येकिन आपको हम ओखला एस्टेशन तो जरूर दिखाएंगे ही और यहाँ पर काम भी चल रहा है चलिए अब यहाँ से हम फ्लैवर पर पहले चलते हैं तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लग रहा है जोरू बताइएगा इस तरह से मैं पूरे एस्टेशन आपको दिखाता हूँ जहाँ पर अवर वीज पर ही जाके मैं एस्टेशन का फोटो उपर से जरूर क्लिक करता हूँ वो भी आप देखते हैं और आप लोग वीडिय दोस्तों यहां पर एकी ब्रीज है तो आप यहां से बाहर निकलने का दोस्ते एकी रास्ता है आप यहां से उपर चाहिए और यहां से आप प्रहुन संख्यां दो तीन चार के तरफ जाएंगे तीन चार के तरफ और यहां से मैं उपर आ गया हूँ अब एक बार एक के तरफ जाएंगे देखेंगे यहां पर क्या पोजिशन है टिकट घर बुकिंग अफिस इधर बाहर निकला रास्ता इधर है और इधर सिर्फ आप इस्टेसन पर ही जा सकते हैं कुत्ता यहां बठा हुए मुझ मस्ती कर रहा है और आगे रास्ता इनों बंद कर दिया है तो कि यहां पर मरमत का कारी चल रहा है तो फिलाल यह है उखला लड़े लगे स्टेसन यहां पर एक एस्टन पूर्ण जाज इतनी यहां मुझी टेन लगी हुई है यह यहीं से टेन चलती होगी इसलिए यह यहां पर लगी है प्रफ्रा संख्या एक दो और टिकट दखा रहे देखें इन्होंने यहां पर लिखा पहले वह एक ही था लेकिन्होंने इसको कुछ चैंस कर दिया बाहर निकलने कहा रास्ता है आए यह पाहर पर निकलते हैं दोस्तों ऐसे आप यहां से बाहर निकलेंगे उखला से और खिज़ाब उखला से जहां भी जाते होंगे तो जा सकते हैं कि इसे संब्ध कोई भी आ सकता है जा सकता है वैसी लो बैठे वे यह से हम लोग ने गौम भैठते हैं तो चलिए पहले यहां कर रहा है कि यहां लोग खेल रहे हैं आनंद ले रहे हैं है कि यहां इस टेशन के जाने का टाइम हो गया है तभी यहां पिलाल हम आगे इस्टेशन के बाहर यह है टिकट रूम दोस्तों यह है आपका बाहर से उखला रेलवे स्टेशन इस तरह से अब यह लोग यहां पड़ी अब अंदर आएंगे अब यहां से लोग अंदर आते हैं इस तरह से यह खाली है तो दोस्तों यह है टिकट घर यहां से एक बज़े पलवल की टेम लेगी तो मैं काम करता हूं एक घंटा यहां रुकता हूं थास वीडियो को देखता हूं और फिर यहीं से हम तुगाल का बात के लिए चले जाएंगे दोस्तों यह है आपको मैंने दिखाया जो एक नमबर पे ही इसको एक ही कह सकते हैं भले इसको नमबर चेंज कर दिया है हम एक मान के चलते हैं और य देखा यहां पर उखला रेलवेश्टेसन की पूरी जानकारी आप ले रहे हैं मेरे साथ प्रेशन सांगिया आप इसको एक माने भली नुने इसको एक दो उसको कह दिया हो लेकिन आप इसको ही एक माने यह वैग 12 भी देख सकते हैं अलग तरह का इंजन यह है अब यह कहा ह बना हुआ है वह इस पर मुझे लिखा नहीं दिखाया वैग 12 इसमें आप देख लेको जा रहा है तो फिला हल आप इसको नहीं दिखा रहे हैं हम उखला रेलवे एस्टेशन को आपको हम दिखा रहे हैं यह आपने देखा ऊखला रेलवे एस्टेशन मैं भी रफंस राख कि अगला वीडियो आपको दूगालकाबाद रेलवे स्टेशन का ही होगा दोस्तों इस तरह से हर रोज मैं एक एक वीडियो आपको हर रोज अभी नहीं देखता हूँ क्योंकि आप लोगों प्यार नहीं दिखा रहे हैं है मैं जानता हूँ लेकिन जब आप लोग दिखाएंगे तो उतमी को जूर किया जाकता है तो यह चोटा सा इस्टेशन जहां पर मालगारी भी काफी सारी जा रही है इसमें कोई लगदा हुआ है और अभी जो आपने देखा यह इस तरह देखेंगे जो ट्रेंज यह जा रही और यह नॉर्धन डिविजन जोन में आता है और बात को डिविजन तो दिल्ली डिविजन के अंदर में यह इस्टेशन आता है और पूरे एक्टिफाइट इस्टेशन है जैसे कि आपने देखा एक अवर भीज है एक से लेके दो तीन चार पांस पे जाने के लिए तो इसी और चैनल जिसके अंदर मैंने ट्रेन रनिंग वीडियो यानि कि ट्रेन जो रन करते हुए जाती है चाहिए स्पीड सुलो हो चाहिए फास्ट हो वो दिखाता हूँ और उस ट्रेन की सभी इंफॉर्मेशन उसी ने डिक्सरप्शन में डाल देता हूँ तो वीडियो आपको जुरूर मज़ा आ रहा होगा चलिए एक बार चार पांच भी चलते हैं दोस्तों तो उखला डेलवेशन के पेट्रों सांखिया चार और तीन पर आपके सकते हैं मैं हूँ और साइड इस ट्रेन का टाइम हो चुका है जैसे मुझे लग रहा था इसमें इंजन लगा दिया है हो सकता है इसको अब यहां से ले जाए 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 इसका टाइमिंग हो तो मैं इस ट्रेन का वीडियो अलग से ट्रेन वाले में डाल दूँगा और इस तो समय लिंक दे दूँगा इस ट्रेन का नाम है यस्वंत पूर हज़त निजा मुदीन एक्सप्रेस 12650-12630 तो ज इस ट्रेसन पर जो की नई दिली के अंतरकत आता है और इसी तरह से आपको मैं इस ट्रेसन सब की जानकारी दिया कर दोंगा मुझे इस ट्रेसन दिखाने में मज़ा आता है खुद भी देखने मज़ा आता है और मैं चाहता हूं आप लोग भी इंच्वाइ करें वीडियो को आपको नहीं दिखा रहे हूंगे जो चीज मैं दिखाना चाहता हूं लेकिन उसके लिए आपका प्यार चाहिए देखिए लाइक ज़रूर करें करते भी आगे बरहेंगे अच्छा लगेगा अच्छा लगेगा इस ट्रेसन जहां पर हम वित्रे थे वहीं पहुंच गए और आपको प्ला रेलवे इस्टेशन करम गाना में ने प्ला खर दिया अब हम यहां से पेंज जियार करेंगे तोड़ा सा एपने व्लोग में व्रेटयों सारे काफी बने विशले उसको उठाते हैं और आपके साथ फिरम इसी तरह से वीडियो दिखाते हैं अगर इससे पहले पहले इस्टेशन है बीच इन जामुद्दिन रफ जो चोर दें उसे पहले है तिलक वडिज उसके बाद है जैवाजी वडिज तब है नहीं दिली सिवाजी ब्रीज और तिक ब्रीज का वीडियो आप चरूर देखें और यहीं से अब जाते हैं तो पीछे के तरफ जब जाएंगे अगला इस्टेसन आएगा तो उसके लिए मेरे अगले ब्लोग को भी देखें और फिर हम आपको चलते हैं इसके बाद लेकर आपको पुक तो सब्सक्राइब करने जा रहा हूं कि वीडियो काफी लंबा बन चुका होगा जहां तक मुझे प्लोग मेरे कोई ब्लोग बारा चोज़ा पंदर सब्सक्राइबीस में होता है चाहे बैस्टेसन का ही ब्लोग हो उससे मतमनी होता है कि मैं सारे कुछ दिखने करता हूं जो कमी मिला कगी रह गया होगा वो मुझे आप बताये जरूर कमेंट करके उसकमी को दीरे दीरे मोदूर करेंगे तो कि यह के है दिली का लोकल ہے यहाँ पर बाहर गया नहीं हूं यही से अंदर बंदर में टेप पर रूंगा अगला ऐस्टेसन के तूगलकाया थिखाऊँगा भेटा बस से मैं निकलू तो वह आमको दोलर बता हूंगा फिलाल आपने वीडियो को पसंद किया हो जो पसंद करेंगे एक उनिक कर रहा हों और अलगल स्थेसन का ही यह वीडिएओगा on आप इंड़ियो कर रहे हैं लगले वीदियो देखें, अलगले इस्टेसन देखें, चाहे चोटा देखें, चाहे बरा देखें पेर बहुत छोटा इस्टेसन होगा तो भी हम 20 mere के वीडियू में हो जाता है क्योंकि मैं इस्टेस आपको पता है है मैं